नमस्ते दोस्तों, Harini ki Rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं लेके आई हूँ ऐसा रेसिपी रेसिपी बोलिए या आप नाश्ता बोलिए या इसको ड्रिंक भी बोल सकते हैं, लेकिन ये बिल्कुल नाश्ता भी आप लोगे ना तो बिल्कुल पेट भर जाएगा और बहुत ही हेल्दी है और ये weight loss भी करेगा। और ये जो जैसे आपको वीकनेस है और कुछ नहीं बना खा रहे हो तो इस तरह से बना के खाओ एक बार तो आप बिल्कुल हेल्दी महसूस करोगे। तो कैसे बनाना है चलिए देखते हैं। तो यहाँ पे ले लिया है दो चम्मच, बड़े चम्मच से, मतलब दो चम्मच लिया है, जो खाने वाला चम्मच होता है उससे ओट्स दे दिया फूलने के लिए, और छः से आठ दिया है बादाम फूलने के लिए, एक मुट्ठी दे दिया है मूंगफली फूलने के लिए, तो उतना नहीं दूँगी, आधा मुट्ठी दूँगी, और दो खजूर और एक से दो दिया है अखरोट। अब देखिए यहाँ पे जो बादाम है और मूंगफली है उसको मैं छील का छील लूँगी और उसके बाद बताती हूँ कैसे क्या करना है। तो यहाँ पे दो चम्मच जो मैंने ओट्स डाला था उसका पानी थोड़ा सा मैं निकाल दी थी, और आप पानी के साथ भी डाल सकते हैं, और इसको ग्राइंडर जार में डाल देंगे। तो देखिए यहाँ डाल दिया है मैंने, दो चम्मच ही लिया, आप एक चम्मच बढ़ाना चाहते हैं तो बढ़ा सकते हैं। तो मैंने दो चम्मच लिया है और बादाम लिया है छः, छः से आठ ले सकते हैं, और उसका छिलका निकाल दिया है। पीनट यानी मूंगफली आठ से दस लिया है, और उसके बाद लेंगे अखरोट जो कि एक से दो, तो यानी डेढ़ है तो एक से दो मैंने लिखा है कि एक भी डाल सकते हैं, दो भी डाल सकते हैं। दो खजूर जो कि मिठास करेगा, तो उसके बीज को निकाल दिया है, उसको सबको सोख करके रख दिया था। और उसके बाद आधा, आधा घंटा पहले मैंने ओट्स को डाला था पानी में, नॉर्मल पानी में फूलने के लिए डाला था, और सबको रात में ही डाल दिया था पीनट्स और आलमंड्स को, और डेट्स को भी आधा घंटा पहले डाला है, और ये वॉलनट को यानी अखरोट को। अब देखिए यहाँ पे मैंने ग्राइंड कर लिया है, ग्राइंडर जार में एक कप पानी डाल करके ग्राइंड कर लिया है, डाल सकते हैं। ये बन गया मिल्क, यानी जो डेयरी मिल्क नहीं खाते हैं या मिल्क नहीं खाते, इस तरह से बना कर खाइए। और इसमें डालेंगे पका हुआ केला, तो एक केला डालेंगे, उसको छिलका को छील लीजिए और उसके बाद एक केला को डाल दीजिए छोटे छोटे टुकड़े में कट करके। तो एक कप पानी मैंने डाला ही है, तो आप जितना पतला गाढ़ा रखना चाहते हैं उतना डाल सकते हैं। एक सेब है जो कि छोटी सेब है, छिलका निकाल करके इसको टुकड़े में कट करके डाल दिया। आप इसको ग्राइंड कर लेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पे मैंने ग्राइंड कर लिया है। आप इसमें चिया सीड्स डाल सकते हैं, इसमें अलसी के बीज डाल सकते हैं, यानी तीसी जो होता है ना, वो अलसी को आप थोड़ा सा रोस्ट कर लीजिए, उसको भी डाल सकते हैं। लेकिन अभी मैं कुछ नहीं डाली हूँ, आगे मैं और बताऊँगी कभी किसी भी दिन वीडियो में। और एक बर्तन में, मतलब एक ग्लास जार में निकाल लिया इसको, तो देख सकते हैं यहाँ पे मैंने निकाल दिया। कुछ ड्राई फ्रूट से इसको डेकोरेट कर दीजिए। आप इसमें, आप इसमें केसर भी डाल करके डेकोरेट कर सकते हैं या ग्राइंड भी कर सकते हैं केसर डाल के। तो मैं केसर डाल के तो डेकोरेट कर देती हूँ, ग्राइंड नहीं की थी। ग्राइंड करके खाएंगे तो और भी हेल्दी हो जाएगा। ऐसे हेल्दी बहुत है, आप डेली इसको खा के देखिए, बहुत ही हेल्दी है, आपको ताकत तो आएगा ही और weight loss भी करेगा। तो है ना, बहुत ही अच्छा है स्मूदी ये, बनाना और सेब का और ओट्स का मिक्स ड्राई फ्रूट्स के साथ बहुत ही अच्छा, जो कि जो मिल्क नहीं खाते हैं, डेयरी प्रोडक्ट नहीं खाते, इस तरह से मिल्क बनाइए और इस तरह से स्मूदी बनाकर खाइए। बिल्कुल आपको कोई भी पता नहीं चलेगा कि दूध नहीं डाला हुआ है और बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही ये हेल्दी बनता है। इस तरह से बना करके खाइए खाइए, पीजिए, जो भी बोलिए, आप सुबह सुबह आप इसको लीजिए, बहुत ही आप हेल्दी महसूस करेंगे और आपका वेट भी लॉस होगा। तो आप इस तरह से बनाकर डेली खाइए। और आपको ये रेसिपी कैसा लगा, आप जैसे मैं बर्फ़ डाल दे रही हूँ तो बर्फ़ डाल करके कि गर्मी बहुत है, पियेंगे या तो फ्रिज में रख दीजिए थोड़ा देर के लिए, तो आप इंस्टेंट पीना चाहते हैं क्योंकि इंस्टेंट भी पी सकते हैं बना करके और उसको बर्फ़ डाल के पीजिए। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी ज़रूर कमेंट कीजिएगा और लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं नए रेसिपी के साथ। Thanks for watching.